Hi friends, welcome to Bong Adda. ये जो विजुअल्स हैं ये कहाँ से, ये किसी के छत के ऊपर से नहीं, किसी टावर के ऊपर से नहीं, बल्कि हमारे kite से लिया गया है। एक Experiment किया गया है, छोटा सा कैमरा दे के उसको drone इफेक्ट दिया गया है and first time on YouTube ये हो रहा है। आ, आ, थोड़ा मैं सॉरी बोलना चाहूँगा because अगर कुछ विजुअल्स शेकी हैं तो वो because काफ़ी ज़्यादा विंड थी आज एंड kite भी काफ़ी ऊपर थी एंड इससे थोड़ा सा शेक किया है वीडियो, बट नेक्स्ट टाइम इसको और इम्प्रूव करेंगे। बट इतने एफर्ट के लिए डेफिनेटली एक subscription and like and comment बनता है, सो, आप लोग ज़रूर कीजिएगा सब्सक्राइब। एंड uh, ये देखिए, ये ये कैमरा हम लोगों ने यूज़ किया है। इन पतंग है, ये मुरादाबाद की स्पेशल uh, kite है, थोड़ी बड़ी होती है uh, मुरादाबाद uh, की kites एंड इसको मैंने स्पेशली इस Experiment के लिए लगाया है। एंड आगे देखते हैं कि कैसे हम लोगों ने इस Experiment को अंजाम दिया है। देखिए, मैंने एक्चुअली जो कन्नी आज बांधी थी वो ट्रिपल कॉटन धागा से बांधी थी because wind काफ़ी तेज़ थी एंड रिस्क था कि वो कैमरा अगर गिर जाए, तो इसके लिए सारी तरीके के प्रिकॉशंस हम लोगों ने लिए थे और ये सब आपके लिए हम लोग किए हैं कि कैसे हम लोग एक छोटे से कैमरा को एक drone इफेक्ट दे सकते हैं एंड काफ़ी एक्साइटिंग है। ये ये वो एच डी कैम है एंड आगे देखते रहिए कैसे हम लोग कर रहे हैं। कन्नी एक्चुअली ऐसे बांधी थी ताकि हवा में ज़्यादा घूमे नहीं, because जितना हो सके उसको स्टेबल रखना ही आज मेन एम था एंड उसीलिए उस हिसाब से कन्नी मैंने बांधी। आगे देखते रहिए। एंड मैंने दो बोनस पेंच वीडियो भी इसमें डाले हैं because एक बहुत एक्साइटिंग बात है कि लास्ट में जब मैंने कैमरा को उतारा उसके बाद दो पतंगे उड़ने लगी वहाँ पे, तो उसको जाके पेंच लड़ाया एंड वो भी काफ़ी लॉन्ग डिस्टेंस पेंच था, तो काफ़ी सारे फ्रेंड्स बहुत बार बोल भी रहे हैं कि लॉन्ग डिस्टेंस पेंच दिखाइए, तो उसके लिए वो भी हम लोगों ने डाल दिया है। ये वो एच डी कैम है, देखिए अभी फोकस में आपको दिख रहा है, काफ़ी छोटी है बट वाइड एंगल व्यू उसमें काफ़ी अच्छा है। देखिए ये मैं kite अभी छोड़ रहा हूँ एंड ये एक्चुअली स्टेप बाय स्टेप पूरा ही दिखाया है हम लोगों ने। थोड़ी दूर जाने के बाद फिर रस्सी में हम लोग कैमरा को अटैच करेंगे, तो आगे देखते रहिए।
হুম, ব্যাস বন্ধ করছি।
Drone को लगाएंगे kite में, ये धागे में ये देखिए अभी ये जो कैमरा है उसको हम लोग फिट कर रहे हैं एंड ये सेलो टेप का यूज़ किया था हम लोगों ने काफ़ी सारा, because पहले बार था तो हम लोग रिस्क नहीं ले रहे थे। एंड नेक्स्ट टाइम इसको और भी हम लोग इम्प्रूव करेंगे। ये देखिए कैसे सेलो टेप से हम लोग उसको फिट कर रहे हैं ताकि नीचे के विजुअल्स आएँ। एंड थोड़ा सा दिक्कत ये हो गया कि मेरे घर से हावड़ा ब्रिज काफ़ी पास है, वो भी दिखाने का मन था, बट एक्चुअली विजुअल्स ऐसे हैं कि वो नीचे का ही आज ज़्यादा कैप्चर हुआ है, because हवा में वो अपने हिसाब से रोटेशन लेता है। ये देखिए, ये अभी मैं पूरा छोड़ूंगा, पूरी तरीके से टेपिंग की जा रही है। ये एक Experiment है एंड फ्रेंड्स, Experiment में I mean जो भी फर्स्ट विजुअल्स हैं वो काफ़ी एक्साइटिंग है। नेक्स्ट टाइम इसको हम लोग और भी इम्प्रूव करेंगे। एंड देखिए kite से हम लोग कितना कुछ कर सकते हैं, I mean वो इससे पता चलता है। एंजॉय कीजिए वीडियो। ये देखिए अभी मैंने kite एक्चुअली पूरा छोड़ दिया है कैमरा लगाने के बाद, एंड वो ऊपर ही है kite के साथ। देखिए मैं रस्सी छोड़ रहा हूँ एंड पूरा विजुअल्स वो ले रहा है, जो कि मैं बाद में, आप देखते रहिए वीडियो because visuals बाद में है कि कैसे विजुअल्स आए हैं।
ये देखिए सारे वीडियोस अभी जो आपको दिख रहे हैं ये सारे kite से लिए गए हैं। ये सारे काफ़ी एक्साइटिंग वीडियोस हैं because ये फर्स्ट टाइम Experiment का है रिजल्ट एंड ये थोड़ा आज विंड वेस्ट की तरफ था तो विजुअल्स ऐसे हैं। तो मैंने थोड़ा सा फ्लिकरिंग को कम किया है, थोड़ा स्पीड इसका वीडियो का कम करके, बट पूरा रॉ फुटेज है एंड I think आप लोग एंजॉय कर रहे हैं इसको। ये देखिए कितना मस्त वीडियो है। I mean raw footage from the kite, इससे बेहतरीन और कुछ हो नहीं सकता है। एंड थोड़ा देखिए फ्लिकर होगा because हवा काफ़ी तेज़ भी थी आज एंड uh, बारिश के बाद का वेदर था। तो ये सारे uh, कुछ घरे हैं वेस्टर्न uh, साइड में। पाँच सौ टू छह सौ मीटर्स का ये डिस्टेंस है मेरे घर से जो ये वीडियो फुटेजेस आ रहे हैं। एंड ये देखिए वो रोड है जो मेरे घर से करीब करीब पाँच सौ छह सौ मीटर्स दूर है। कैसा लग रहा है दोस्तों आप लोगों को? I think बहुत एंजॉय कर रहे होंगे क्योंकि नेक्स्ट वीडियो और बेहतरीन होने वाली है and we will do it in a different place, तो वो विजुअल्स वहाँ पे और भी बेटर है। आज तो Experiment है एंड मेरे घर से हावड़ा ब्रिज काफ़ी का पास है। मैं सोचा कि विजुअल्स आ जाएंगे बट अनफॉर्चुनेटली I नहीं। बट फिर भी for this effort subscription, like, comment, share please दोस्तों कर दीजिएगा because हम लोग काफ़ी ज़्यादा मेहनत करते हैं ये सब एक्सपेरिमेंट्स करने में एंड कुछ नया नया फ्लेवर्स ला रहे हैं। ये सारे कैलकाटा के फ्लेवर्स हम लोग डाल रहे हैं Bong Adda चैनल में, तो kite से शुरू किए हैं एंड डेफिनेटली जितना हो सके आप लोग को बेहतरीन वीडियोस हम लोग लाएंगे। देखिए ये पूरे देखिए लोगों का छत दिखाई दे रहा है, घर दिखाई दे रहा है। अभी देखिए थोड़ा सा फ्लिकरिंग कम हुआ है, काफ़ी बढ़िया है। देखिए एंड वीडियो को देखते रहिएगा because and में दो स्पेशल पेच uh, मैंने जैसे कमिट uh, किया था वैसे दिखाया है, uh, वो भी आप लोग देखिए, एंजॉय कीजिए। वो भी लॉन्ग डिस्टेंस पेचे हैं, एक में रोटेशन टेक्निक, एक में जिगजैग टेक्निक, दोनों यूज़ किया है, दोनों ही खींच के हैं। तो देखिए दोस्तों और एंजॉय कीजिए लास्ट तक, because आप अगर लास्ट तक वीडियो नहीं देखेंगे तो पूरा जो मज़ा है वो नहीं रहता है वीडियो का। तो डेफिनेटली दोस्तों ये आप लोग कोई भी वीडियो है तो वो एंड तक देखिएगा, तब आपको पूरा मज़ा आएगा। और अभी हम लोग पेज वन में आ गए हैं, ऐसे करके पेज टू भी है। आप देखिएगा इसमें पेज वन में मैंने zigzag apply किया है, पेज टू में रोटेशन एंड uh, काफ़ी ज़्यादा खींच के एंड नीचे से uh, मैंने आके हवा के अगेंस्ट में जाके फिर हवा के फॉर जाके उसको काटा है। आप बारीकी से देखिए, मैंने मार्क भी किया है कि मेरी kite कौन सी है एंड ओपोनेंट की kite कौन सी है। सो आप लोग इसको पूरे बारीकी से देखिए एंड एंजॉय कीजिए।
হুম। হ্যাঁ। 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 জানি, দেখেছি।
तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो आप लोगों को? And first time on YouTube हम लोगों ने drone कैमरा इफेक्ट दिखाया है with kite. Do subscribe, comment and like, जैसे मैंने पहले भी बोला है, आप लोगों का फीडबैक काफ़ी इंपॉर्टेंट है हम लोगों के लिए। And please stay safe and enjoy.